प्रोडक्ट लॉन्च फिनिशर हमारा पहला एक ऐसा सिस्टम है जहां आप बिना मशीन एंड प्लांट के भी प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं। मैं कभी ये नहीं मानता कि आपको हमेशा मशीनें लगाकर प्रोडक्ट बनाकर और फिर वो सारे काम करने चाहिए, मार्केट को टेस्ट करना चाहिए। मेरा एक ही कारण है कि मैं आपको जो स्टार्टिंग से लेकर चलता हूँ मार्केट में, जब तक आप मार्केट को अंडरस्टैंड नहीं करते हैं तब तक बिजनेस नहीं बनता है। सो, कोशिश ये करें बने बनाए प्रोडक्ट लेकर आए, बिकॉज जिन्होंने भी अभी भी डाउट्स हैं, I always follow a model, आप उसका फर्स्ट वर्जन लॉन्च करें। और फर्स्ट वर्जन लॉन्च पता है कैसे होता है ना, आपका नाम होना चाहिए, जो कहते हैं मेरा नाम कंपनी का मैं पहले डिसाइड करूं, पहले अपना लोगो बनाऊं, पहले ये सब काम करूं। ये सब काम अगर आपके प्रोडक्ट आपको पता है यही करना है तो आप करें। अगर आपको नहीं पता है कि क्या करना है, so just launch a prepare product जो कि पहले से ऑलरेडी मार्केट में है, डिफरेंट मार्केट का इस मार्केट में लॉन्च करिए ताकि मार्केट को आप टेस्ट कर पाएँ। जब ये टेस्ट हो जाता है 10 से 15 दिन के अंदर, थोड़ा सैम्पलिंग हम करते हैं तो हमें आइडियली पता लगता है क्या नमकीन चलेगा, पास्ता चलेगा, मैक्रोनी चलेगा, चाय पत्ती चलेगा, शुगर चलेगा, कि क्या चलने वाला है मार्केट में, या क्या मेरी कोर स्ट्रेंथ है, क्या मेरा पैशन है, क्या मेरा पर्सोना है, क्या मैं अपने बिजनेस में इस प्रोडक्ट से पेमेंट भी क्रिएट करा पाऊंगा। एग्जैक्टली आपको वो तब पता लगता है जब आप मार्केट को सर्व करते हैं बने बनाए प्रोडक्ट से। सो प्रोडक्ट लॉन्च फिनिश कर सकते हैं आप, बहुत आसान काम है ये। आसान इसीलिए होता है क्योंकि यहाँ आपको ना मशीन लगानी है, ना प्लांट लगाना है, ना प्रोडक्ट बनाना है, सिर्फ और सिर्फ बने बनाए प्रोडक्ट को मार्केट में लॉन्च करना है। और ये प्रोडक्ट लॉन्चिंग एग्जैक्टली है भी नहीं, ये लॉन्चिंग होती है खुद की। जब हम खुद को लॉन्च करते हैं तो हम मार्केट को देखते हैं। सो, अभी मार्केट रिसर्च मॉडल में इन डेप्थ में जाता हूं लेकर, आपको लॉन्च करना चाहिए खुद को टेस्ट करते हुए। और वहाँ एक सिस्टम मैंने आपको बताया है कैसे सर्वे करना है, कैसे आपको लेकर जाने हैं प्रोडक्ट, वो फॉलो आप करते हैं। खुद से नहीं करते हैं तो advance market research model follow करिए, वहाँ मेरी टीम ने आपके लिए सर्वे करे हुए हैं। सेकंड है हॉल ऑफ फेम। अगर आप 3 लाख के बिजनेस बनाते हैं, आज मैं हॉल ऑफ फेम के फॉर्म्स भी दूंगा जिन्होंने 3 लाख प्लस का बिजनेस बनाया है, लाइक प्रोडक्ट सेल करे हैं, वो एलिजिबल हैं चैनल पर फीचर होने के लिए, ताकि आप अब अपना शर्म, अंदर से डर, अंदर से एक्सप्लोर करें। इस एकेडमी में लोग आपको पहचाने, एकेडमी में लोग आपको जाने, तो वो एक आपको एक्सपोजर मिलेगा यहाँ पर। जब आप कैमरा पर मेरे साथ में बैठेंगे, आप अपना एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं उस वक्त जब मैं आपका इंटरव्यू लेता हूँ। और ये सिल्वर, गोल्ड, डायमंड कोई भी लेवल पर अगर आप हैं, प्रोडक्ट लॉन्च करके 3 लाख के बिजनेस बना चुके हैं, सो यू आर एलिजिबल, जहां पर हम हॉल ऑफ फेम इंटरव्यू अभी मेरे थोड़े स्लॉट्स खाली हो रहे हैं, जैसे ही होते हैं आपके साथ में मेरा इंटरव्यू होगा और वो आप अपनी कहानी बताइए कि कैसे आपने एटलीस्ट स्टार्ट करा था, ताकि लोग भी मोटिवेट हो पाए। और फिर अगर आपको बिजनेस चाहिए तो हम आपको हेल्प करते हैं कि कैसे आपको लोगों को मदद करते हुए हेल्प करना है इस कम्युनिटी में। और अगर यूट्यूब से डायरेक्ट ऑर्डर्स आते हैं तो वो आपके पास में सीधा पहुंचते हैं, क्योंकि डिस्क्रिप्शन में नंबर रहता है। सपोज आपने पास्ता स्टार्ट करा, आपने बेचना शुरू करा और पास्ता से आपने ऑर्डर चाहिए तो चैनल के थ्रू आपको डायरेक्ट ऑर्डर्स मिलेगा। इसमें आपको कोई पे नहीं करना होता है, डायरेक्ट लीड आपके पास में आती है। सो, एक बिजनेस मॉडल आप बिल्ड कर सकते हैं, बट फर्स्ट ऑफ ऑल कुछ करना होगा, बिना करे आपको लाइफ में कुछ नहीं मिलेगा। सो, ये सेकंड लेवल है आपका हॉल ऑफ फेम। थर्ड रहेगा करोड़ क्लब। देखिए ट्वेल्व मंथ का एक मिशन मान कर चलिए, ten days, ninety days and twelve month. बहुत अगर आप सिस्टमेटिक चलते हैं तो ये आसानी से हो भी जाएगा। अगर आप सिस्टम्स को फॉलो नहीं करते हैं तो समय लगता है। केस स्टडीज मैं अगर आप देखें, मैं आपकी प्रोडक्ट ब्रांड की केस स्टडी बनाता हूं फिर, और उसे हम यूट्यूब पर अपलोड करेंगे। अगर आप वन करोड़ हिट करते हैं, जैसे जितेंद्र हैं उन्होंने करा, जैसे अभिषेक हैं उन्होंने करा, तो ओवरऑल मैं गया प्लांट पर विजिट करके आया, क्योंकि मुझे भी लगता है कि यस अब मुझे जाना चाहिए, मिलना चाहिए, क्योंकि एक माइलस्टोन है ये। और मेरी मिशन है सिंपल सी कि मैं हर अभी स्टार्टिंग के फेज में कम्युनिटी बिल्ड करते हुए इस कम्युनिटी से एटलीस्ट बीस करोड़पति तो हम निकालें, जो पूरा सिस्टम फॉलो करते हुए हर साल बीस एक एक करोड़ के बिजनेस बना रहे हों। फिर वो मल्टीप्लाई होती ही जाती है। आपको पता है कि जब हम स्टार्टिंग में बिजनेस करते हैं तो कंपाउंड होने में समय नहीं लगता है, थोड़ा स्टार्टिंग में टाइम लगता है। तो जो एक करोड़ बनाएगा फिर वो स्टार्टिंग के बाद में पांच करोड़ भी बनाने लगी जाएगा अगले तीन से चार साल में। तो ये एक मॉडल है। मैं करोड़पति क्लब थर्ड लेवल पर आपको मानता हूं कि आप में से कई लोग आने वाले समय में इस माइलस्टोन तक पहुंचेंगे, जहां हम और साथ आप साथ में बैठकर आपकी कहानी लोगों तक पहुंचाएंगे, आपके ब्रांड को पहुंचाएंगे। ये मिशन मेरा आपके लिए है। फर्स्ट ऑफ ऑल समझिए, जिन्हें भी टालम टोल होती है, जो भी सोचते हैं ये करने से डर लगता है, वो करने से अजीब सा लगता है, स्ट्रेंजेस्ट सीक्रेट सुने दिन में दो बार। ये एक ऑडियो टेप है जो कि मैंने आपके लिए एलिजिबल रखा है डे वन में। ये आपको सुनना इसलिए चाहिए ताकि आप अपना माइंडसेट ग्रो कर पाएं। ये आपको सुनना इसलिए चाहिए ताकि आपके अंदर जितने भी रेजिस्टेंस हैं, जो आप सोचते हैं ऐसा करने से ऐसा होगा, आ, कितने लोगों को ऐसा लगता है कि जब आप दिमाग के लेवल पर ज़्यादा सोचते हैं तो एक्शन नहीं ले पाते हैं। Type me in a comment box. कितने लोगों के साथ में ऐसा होता है? जब आप बहुत ज़्यादा सोचेंगे ना, इवन मैंने एक बुक में पढ़ा भी था कि जो लोग समझदार होते हैं वो अपने एक्शंस ले ही नहीं पाते हैं, और जो लोग ना समझ होते हैं वो एक्शंस ले लेते हैं, बिकॉज वो अपने ब्रेन की पूरी एनर्जी सोचने में सोचने में सोचने में लगा देते हैं। इसीलिए आपको बोल रहा हूं, speed of implementation and taking action, this is a efficiency level. अगर आप सोचते बहुत हैं और करने में आपका कम विश्वास है कि मैं वो होगा तो करूँगा, मशीन होगी तो करूँगा, ये मार्केट से मुझे जब अपने पार्टनर्स मिल जाएंगे या पैसा मिल जाएगा तब करूँगा, तब ऐसा नहीं है कि कभी भी आपके लिए राइट टाइम रहेगा। इवन मेरे साथ में ऐसे ऐसे लोग बैठते हैं जिनके करोड़ों के ऑलरेडी बिजनेस मॉडल्स हैं, आज भी उनके एस ओ पीज डेवलप नहीं है, आज भी उनके पास में एक सिस्टम नहीं है। जब वो कंसल्टिंग में आते हैं तो एक चीज़ रहती है कि कहीं ना कहीं वो प्रोकास्टिनेट करते रहे थे, चीज़ें तो चलती रही, मार्केट के डिमांड से पैसा बन गया, बट आज भी वो चीज़ें नहीं बिल्ड हुई जो एक्चुअल में उन्हें करनी चाहिए थी। मेरा ये मानना है कि जब आप काम को बिखेरेंगे कम तो समेटना आपके लिए आसान रहेगा। जब आप काम बहुत सारा बिखेर देंगे, सपोज आपको पता ही नहीं है मशीन से बिजनेस नहीं बनता है इस इंडस्ट्री में, इस इंडस्ट्री में कस्टमर फर्स्ट है, इस इंडस्ट्री में मार्केट फर्स्ट है, तो आप वो काम पहले करेंगे, छः महीने के पूरे प्रिपरेशन मोड में जाके अटकेंगे और फॉलो नहीं करेंगे, फिर देन आपको लगेगा, फिर देन आप मेरे साथ में आगे बढ़ेंगे। सो जस्ट फॉलो करें पहले ब्लाइंडली ये सिस्टम्स जो मैंने आपके लिए बिल्ड करे हैं। आप मेरे साथ में अकाउंटेबिलिटी लें, देन फिर ये काम स्टेप बाय स्टेप लेते चलें ताकि आपको वो आसानी से सिस्टम मिले, आपका माइंडसेट ग्रो हो। स्ट्रेंजेस्ट सीक्रेट सुने, ये सबसे पहला आपके लिए काम रहेगा। इसको सुन के आप बिजनेस बना सकते हैं या माइंडसेट ग्रो कर सकते हैं। इसी तरह का गोल राइटिंग रखें। ये गोल राइटिंग है मेरी नोटबुक जिसमें मैंने गोल्स भी लिखे हैं, डेली मेरा गोल है, आज के मेरे टास्क थे। फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे 31 दिसंबर तक इतना अचीव करना है, मैंने लिखा है मैं इतना कमाना चाहता हूँ, मेरा लक्ष्य ये है। मैं आज के समय कहीं ना कहीं अपने चैनल पार्टनर्स, लगभग 100 से ज़्यादा चैनल पार्टनर्स क्रिएट करूंगा डिजिटली, ये मेरा लक्ष्य है। मैं प्योर हूँ, मैं ईश्वर से प्रेम करता हूँ, ये सारी जो भी अफर्मेशन है, you have to just write this. कितने लोग ऐसा करते हैं? Type me and no in a comment box, yes and no in a comment box, because मैं आपको वही चीजें सिखा रहा हूँ जो आपको करना है। जो लोग कर रहे हैं type yes and no in a comment box. आपको लिखना है 2 पेजेस के एटलीस्ट डेली गोल राइटिंग लिखना है स्टार्टिंग में, बिकॉज ये मैसेज है प्रकृति को, आपको क्या चाहिए। एक आपके टास्क हो और एक आपका लक्ष्य का आपका गोल हो। इवन दो जो मैंने आपको गोल कार्ड बनाने को बोला है, अभी मेरा वॉलेट मेरे पास में नहीं है बट मैं आपको दिखाता उसमें मेरा गोल कार्ड हमेशा मेरे पास में है, तो गोल कार्ड आप बना कर रखें। एक गोल हो आपका जो आप अगले 4 महीने में चाहते हैं, एक गोल हो जो लाइफ टाइम आप 1 करोड़ पर मंथ चाहते हैं, 50 लाख पर मंथ चाहते हैं, 5 करोड़ पर मंथ चाहते हैं, वो आपका गोल 10 साल बाद, 5 साल बाद मैं इतना बनाऊं। मेरा 2024 का गोल है 1 करोड़ पर मंथ और मुझे लगता है कि वो मैं 23 तक अचीव कर लूंगा। तो जब आप ये लिखेंगे तो ये पूरा जो मैं आपको सिखाता हूँ ना, इसमें आपको काफी सारी जो लोगों से आपको सीखने में बहुत सारा पैसा लगाना पड़ेगा। इवन माइंडसेट के लिए आपको बहुत सारी क्लासेस लेने पे बहुत सारा इन्वेस्टमेंट करना पड़े, तब जाके आपको ये नॉलेज मिले कि आखिर सक्सेस या बिजनेस में लीडर्स को क्या करना चाहिए। अब फर्स्ट फेज में है, सेकंड में है, थर्ड में है। ये जब करते हैं ना तो अंदर से आपके सबकॉन्शियस में चीजें रजिस्टर होती हैं। जब रजिस्टर होती हैं तो आप वही एक्शन लेते हैं। तो हमेशा ये समझना, थॉट्स बनते हैं वर्ड्स, और जब वर्ड्स बनते हैं तो वही बन जाते हैं action. Type awesome in a comment box, A W S M in a chat box, because जब आप सोचेंगे वही शब्दों में आएगा। जब आपने बोलने लग गए ना मुझे एक लाख पर मंथ चाहिए, मैं आपको सच बता रहा हूं, एटलीस्ट इस बिजनेस में आप पांच लाख पर मंथ आसानी से बना सकते हैं, बहुत आसानी से, अगर आप मार्केटिंग और एडवर्टीजमेंट को समझ जाएं, सेल्स को समझ जाएं तो, क्योंकि आप मल्टीप्लाई कर देते हैं अपने बिजनेस को। ये आपका मॉडल है। अगर आप पचास बना रहे हैं, आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ये आपका बिजनेस मॉडल बनेगा आसानी से। गोल राइटिंग की ताकत समझिए। थर्ड है आपके लिए पॉजिटिव माइंडसेट। अगर आप नेगेटिव जाते हैं, डिप जाते हैं, ये याद रखना ये फेज है लाइफ के, ये लोनलीनेस की जर्नी है, ऐसा नहीं है, बहुत चार्मिंग है ये, ये बिजनेस बहुत चार्मिंग चीज है, ये बहुत अकेलेपन का भी काम है, इसीलिए राइट काइंड ऑफ एनवायरनमेंट मैंने आपको प्रोवाइड कराया। There are so many members in the silver, there are some serious person in a gold, और there are quality members in a diamond memberships. So जो आपका माइंडसेट अगर आपको लगता है कि मुझे क्रीमी पीपल्स के साथ में बैठना है, सो जस्ट अपग्रेड करना चाहिए आपको, क्योंकि कारण यह है कि पॉजिटिव माइंडसेट के लोग आपको बहुत सारे वहां मिलेंगे। सेकंड, आपको अपने आसपास के ओरा में डिक्लटर करने चाहिए वैसे लोग जो आपको नेगेटिव बात बोलते हैं, क्योंकि अगर आप मार्केट में जाएंगे सेवेंटी एट्टी परसेंट आपको नेगेटिव ही फीडबैक मिलेगा, चाहे आप कुछ कर लें। देखो मैं आपको बताता हूं, मैं सबको नहीं सिखाता, मैं सिर्फ आपको ही सिखाता हूँ, और मार्केट में बहुत से अदर बिजनेसेस हैं, बट जब मैं देखता हूँ लोगों को करते हुए, एक मोबाइल की शॉप खोलते वक्त एक इंसान को जो एडवाइस मिलती है वो यही मिलती है, यार और भी दुकानें हैं। एक काम करते वक्त बहुत से लोग जब दुकान खोलेंगे या कोई भी प्रोडक्ट बनाएंगे, सर्विसेज बेचेंगे, कुछ भी करेंगे, वो कहेंगे कि यार और भी काम है, तो लोग आपको नेगेटिव बोलेंगे ही बोलेंगे, इवन कस्टमर भी आपको बोलेंगे। बट जब तक आप अपने विजुअलाइजेशन में अपना मॉडल तैयार नहीं करते हैं तब तक उन्हें समझ में नहीं आता है, और इसके लिए आपको स्टार्ट करना जरूरी है। और स्टार्टिंग का फेज आपको बता देता हूं, लाइफ में स्टार्ट करने के लिए कोई भी आपका स्टार्टिंग पॉइंट नहीं है कि जहां से आप स्टार्ट करें, आप जहां आज हैं वहीं से आपको स्टार्ट करना होगा।
बिजनेस में आप अगर प्रोडक्ट आपके हाथ में नहीं है, बने बनाए लेकर जाओ, बेचो या सैंपल दो, आपको फीडबैक पता चलेगा, आपका यही स्टार्ट है। आपके पास में लाखों होंगे पॉकेट्स में, ये स्टार्ट नहीं है, बिकॉज मैंने यही मॉडल फॉलो करा है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जस्ट यहीं से स्टार्ट होता है। क्योंकि कभी भी कोई भी इंसान ऐसा नहीं बोल सकता है आज मुझसे खड़ा होकर सामने कि मेरे पास में सारी चीजें हैं बिजनेस में, मेरा प्लांट सेटअप है, मेरे सेल्स टीम सेटअप है, मेरा सब कुछ सेटअप है। सबके पास में कमी रहती है और ये कमी एग्जैक्टली आप फिल इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि आपको ग्रोथ करना है। अगर आपको ग्रोथ, आज मैं खुद नहीं बोल सकता हूं कि मेरा इकोसिस्टम है, मुझे अब काम नहीं करना है, सब चीजें काम चल रहा है, अब मुझे चैनल पार्टनर्स बनाने हैं, मुझे सौ लोग ऐसे खड़े करने हैं यूट्यूब चैनल पर जो ये प्रोडक्ट्स आगे सेल करें। अभी तक मशीन्स वाले करते हैं, अब मुझे ये करना है। सेकंड, फिर इसके बाद में मैं इनडायरेक्ट सेल्स चैनल पार्टनर्स बनाऊंगा। तो मैं इस तरह से सोचता हूं, आपको ये फॉलो करना चाहिए कि मॉडल आपके लिए बना हुआ है, जस्ट फॉलो, यहां से आप अपना मॉडल क्रिएट करें और उसे अपडेट करते रहें, ये मॉडल आपका करें। सिस्टम्स की अगर हम बात करें, आपको फॉलो करने चाहिए मेरे पाथ को। देर आर थ्री लेवल्स, तीनों ही लेवल आपको फॉलो करने होंगे, देन तभी आप ये सिस्टम सीख पाएंगे। अटेंड ऑल मैराथन्स आपको सीखना है, जिसे हम हैकाथॉन भी बोलते हैं। इम्प्लीमेंटेशंस के लिए वो नाइन मिशंस का पूरा मैराथन जो चलता है, वो आप जब कंप्लीट कर लेते हैं किसी भी लेवल पर हो, तो आपको स्किल सेट पता चल जाता है कि बिजनेस में ये ये काम करने जरूरी हैं, ये भी स्टार्टिंग में करना है, ये सेकंड लेवल पे करना है, थर्ड पे करना है। और अटेंड ऑल मीटअप्स, जो मीटअप्स हमारे होते हैं, जैसे कि थर्सडे को जो मैं आपके साथ में मिलता हूँ, स्टार्टिंग में बात हर बार सेम नहीं है, हर बार माइंड मैप सेम है, बट मेरे शब्द अलग होते हैं, ये समझ लीजिएगा। अगर आप आज के समय 50 विजिट्स करते हैं, आपको जो भी प्रोडक्ट लॉन्च करना है तो आपको ये 50 विजिट्स से ही क्लैरिटी मिलेगी। तो इसीलिए चाहे आप एग्रो में आ रहे हो, चाहे आप ड्राई फ्रूट्स लॉन्च करना चाहते हो, किसी भी तरह का प्रोडक्ट लॉन्च करने का आपने सोचा है, just follow please 50 visits market में जाएं, 50 वन टू वन कंप्लीट करें। जब 50 वन टू वन कंप्लीट करेंगे तो मार्केट में समझ में आएगा कि कितने लोग पॉजिटिव हैं, कितने नेगेटिव हैं। अब मैं आपकी पोजिशनिंग बनवाना चाह रहा हूं, ये एक नया टास्क है आज। पेन एंड पेपर लेकर बैठिए, जिनके भी प्रोडक्ट सेलेक्ट नहीं है, type me in a chat box. आपकी पर्सनल पोजिशनिंग सेट नहीं है, टाइप जितने भी ऐसे लोग हैं जिनका प्रोडक्ट सेलेक्ट नहीं है, मार्केट सेलेक्ट नहीं है, type me in a comment box.
Okay, Santosh, Akarshan, Rajesh ji, Ram Bharosh. Okay, so pen and paper लेकर बैठिए, like this kind of pen and paper register. Even एक रजिस्टर आपको हमेशा रखना चाहिए अपना, इस तरह का रजिस्टर रखना चाहिए, बिकॉज मेरे नोट्स बनाते वक्त कितने लोगों ने ऐसा सेल्फ रजिस्टर रखा हुआ है। Type me again in a comment box. मेरे पूरे लेवल्स पे आपको सिल्वर के ये नोट्स इधर बनाने चाहिए, गोल्ड के इधर बनाने चाहिए, और ये भर जाएंगे जब आप मेरे क्लासेस लेंगे तो, ताकि स्ट्रेटेजी आप यहाँ से लेकर मार्केट में लॉन्च करें। ओके, सो जस्ट ग्रीट कि आपको ये रजिस्टर बनाने चाहिए। इवन मैं हमेशा बताता हूँ, जस्ट ये मेरे मेंटर्स की जो भी क्लासेस होती हैं, I always learn from them कि मुझे क्या सीखना है, क्या आगे मैं कर सकता हूँ। सो, ऐसे ही मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैंने <laughs> सीखा नहीं है। इवन मैं बहुत इन्वेस्टमेंट करता हूँ अपनी नॉलेज पे। जिनके बिजनेस मॉडल अभी तक तैयार नहीं है, प्रोडक्ट पोजिशनिंग तैयार नहीं है, स्ट्रेटेजी तैयार नहीं है, पहले समझिए माय नेम, आपको आपका नाम पता है, तो ये पांच फेज में अगर आपको बातें पता चल जाएं तो आप पोजिशनिंग तैयार कर लेंगे अपने बिजनेस में। ये मैं पहली बार करा रहा हूँ क्वेश्चन एंड आंसर सेशन में, तो ये टास्क सबको करना है, जिनके प्रोडक्ट सेलेक्ट भी हैं उनको भी अपना इंट्रो तैयार हो जाएगा। तो मैं आपकी इंट्रो तैयार कर रहा हूँ बिजनेस में। अगर जब आप इंट्रो तैयार कर लेंगे आपको आउटरो अपने आप पता चल जाएगा कि क्या है। मेरे साथ मैं बोलना है, ये प्रैक्टिस करना है। माय नेम, मैं यहाँ पर अपना नाम अपलोड करता हूँ, जैसे कि my name is Yadu. Second, my company name, अभी जिनकी कंपनी नाम नहीं है, जस्ट विजुअलाइज आपकी क्या कंपनी का नाम है। जस्ट विजुअलाइज आपका हो सकता है कुंदन, आपका हो सकता है आकर्षण, आपका हो सकता है चंदन, आपका कुछ भी हो सकता है, A B C D, your brand name जो भी आपने सोचा है, जस्ट राइट देम। राइट करें। फर्स्ट है माय नेम, सेकंड है company name. My company name is KaamKaazi। ये जब तैयार हुआ अंदर से कॉन्फिडेंस आएगा आपको। थर्ड है problem and USP, what are you solving in the market? You are solving, uh, you are, you are providing a taste, you are solving a problem जो कि जैसे डायबिटिक लोग हैं उनका प्रॉब्लम आप सॉल्व कर रहे हो, आप न्यूट्रिशन प्रोडक्ट दे रहे हो, आप टेस्ट में बेस्ट प्रोडक्ट दे रहे हो, आपका यूनिक टेस्ट है, आपका ट्विंगी एंड टैंगी टेस्ट है, आपके प्रोडक्ट का यूएसपी क्या है। सो प्रॉब्लम हो सकती है और यूएसपी हो सकती है कि यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशंस आप दे रहे हो, चाहे हेल्दी स्नैक्स हो। तो ये आपका पहला कोर प्रिंसिपल रहना चाहिए ताकि आपको मार्केट में ट्राई डिफरेंट करना है। अगर आप कॉपी करेंगे थोड़ा आपका कॉपी में मार्केट में आप सैचुरेशन में चले जाएंगे, आपकी मोनोपोली क्रिएट नहीं हो पाएगी। सो आपको ये करना है। थर्ड टास्क, जैसे कि माय मिशन टू सर्व। अभी यहाँ पर आपको माय मिशन टू सर्व, जो भी आपका कस्टमर है उसका जो भी प्रॉब्लम है वो आपको लिखना है। मेरा मिशन है सर्व करना, मेरा मिशन है सर्व करना मतलब सेवा करना उन लोगों के लिए जो मेरे कस्टमर हैं। तो अभी हम पर्सोना पे चलेंगे फोर्थ पॉइंट पर। यह है persona. And help who want to launch their product and help who want to launch their product in the market. ये मेरा मिशन है सर्व का। यहां तक मैसेज तैयार हो जाएगी। सो, आपका जैसे सपोज है, hello my name is Rajesh, I am the company name is, मेरी कंपनी का नाम है उत्कर्ष मसाले। मेरा मिशन है एक बेटर क्वालिटी और एक better taste spicy product, spicy भी कर सकते हैं, स्पेशली यूनिक जाना होगा या जैन मसाले, ये प्रोवाइड कराना मार्केट में एक बेटर वे में। यहाँ तक आपका मार्केट आ जाता है, प्रोडक्ट और मार्केट आपका पर्सोना तक पहुंच जाते हैं, जो जिस पर्सोना के लिए आप सर्व करना चाहते हैं। लाइक मैं सर्व करना चाहता हूं आपको, तो मैंने आपके लिए वो मिशन बनाई। फिफ्थ पॉइंट आ जाता है आपके लिए मॉडल, कि आप करना क्या चाहते हैं, कौन सा मॉडल क्रिएट करना चाहते हैं। लाइक बी टू बी क्रिएट करना चाहते हैं, डी टू सी क्रिएट करना चाहते हैं, बी टू आर क्रिएट करना चाहते हैं, जैसे business to business, reseller wholesaler का model, D to C direct to consumer का model, B to R business to reseller का मॉडल। और इसी में अगर आप बिजनेस टू कस्टमर जाना चाहते हैं, जैसे कि घर घर डोर टू डोर कस्टमर्स को सेल करना चाहते हैं, इस तरह का मॉडल है या क्या आपका मॉडल है। जैसे मेरा है create a smart product model, creating a smart product model. तो आपको अपने मॉडल को क्लैरिफाई करना होगा और उसको एक नाम देना होगा। ये नाम मैंने दिया, इस नाम के पीछे भी एक पोजिशनिंग है। कारण यह है कि स्मार्ट प्रोडक्ट मॉडल आपको इसीलिए क्रिएट करना है कि आप आज ऑफलाइन ही नहीं बेच सकते हैं, आपको ऑनलाइन भी बेचना होगा, क्योंकि मार्केटिंग आपको 360 वे में करनी है। वो बिजनेस मॉडल नहीं है जहां आप दुकानों पर खड़े रहकर बिजनेस बनाएं। अब आपको अलग तरह से सोचना है, दैट्स वाई स्मार्ट है ये। इसीलिए आपको ये मॉडल सीखना है। तो आपका मिशन यही है, विजन यही है, यहां से आपको ये पांच पॉइंट से अपनी पोजिशनिंग तैयार करनी है और ये मॉडल आपको फॉलो करना है। टाइप नोटेड आपने लिखा है, एन टी टाइप करें, एन टी डी टाइप करें, बिकॉज ये जब आपका तैयार हुआ, अब जिन जिन के नहीं है ये, जैसे कि सपोज क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर, अभी हम एक ये प्रैक्टिस कर रहे हैं, ये क्वेश्चन मार्क है, ये दो तीन क्वेश्चन मार्क आपको हमेशा रहते हैं।
इसी पे आपकी विजन और सिलेक्शन है, क्योंकि आज ऑलमोस्ट जो लोग रहते हैं सिल्वर में आते हैं, उनको एक्सप्लोर नहीं पता होता है कि क्या करना है, तभी वो अभी थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं, देन वो समझ जाते हैं, देन वो आगे मेरे साथ में आके अपने बिजनेस में आगे बढ़ते हैं। तो इसीलिए मैं चाहता हूं कि आपको ब्रांड नेम, कंपनी नेम, ये बहुत बड़ा टास्क नहीं है। टास्क जो है वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देना है और वो पर्सन्स को फाइंड आउट करना है जिनके लिए आप प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहते हैं, क्योंकि पहले कस्टमर को जब हम ढूंढ लेते हैं तो हमारा प्रोडक्ट आसानी से बनता है। जब हम कंपनी और ये काम सारे पहले करके समझ लेते हैं खुद खुद के एंगल पे, तो काम नहीं होता है। इसीलिए आपको ये मैंने टास्क करवाया है।